जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सोमवार नवमी तिथि के दिन किया जाने वाला एक ऐसा अद्भुत उपाय बता रहे हैं जिसके करने से आपके सभी प्रकार के ग्रह दोष दूर होंगे और आपकी जो मनोकामना है बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। सोमवार का दिन नवमी तिथि बहुत ही अद्भुत संयोग है। इस दिन आपको केवल 41 दाने साबुत जो हरी मूंग होती है वो लेने हैं और एक भी दाना देखिए टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। साथ में आपको देखिए एक लोटा जल लेना है। अगर आपके पास गंगा जल है तो आप थोड़ा सा उसमें गंगा जल डालें, थोड़े से चावल यानी अक्षर डालें और आपको एक बेलपत्र लेना है। अगर आपको बेलपत्र ना मिले तो आप कोई भी मतलब फूल ले लें, सफ़ेद पीला जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो वाला फूल ले लें, उसके अंदर अवश्य डालें। ये वस्तु लेकर आपको शिव मंदिर में जाना है और पूरब या उत्तर की दिशा की तरफ मुख करके भगवान शंकर का, माता पार्वती का, शिव परिवार का ध्यान करके आपको वहाँ पर ये उपाय करना है। और जिस भी मनोकामना के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं उसको ध्यान में रखते हुए आपको थोड़ा सा जल सबसे पहले गणेश जी पे डालना है, ओम गणेशाय नमः कहते हुए। फिर शिव परिवार पर डालना है, नंदी जी पर, आपको माता पार्वती पर, कार्तिकेय जी पर। शिव परिवार में डालने के बाद आपको थोड़ा सा जल अशोक सुंदरी पर डालना है, यानी जहाँ से जल बहता है वहाँ पर थोड़ा सा डालना है। और उसके बाद आपको पतली सी धार करते हुए शिवलिंग पर जल अर्पित करना है। अगर, अगर शिवलिंग के ऊपर कलश रखा हुआ है जिसमें से बूंद बूंद करके मतलब जो जल गिरता है शिवलिंग पर, अगर वो भी है तो उसमें थोड़ा सा जल डाल दें और बाकी बचा हुआ जल आपको ओम नमः शिवाय कहते हुए शिवलिंग पर अवश्य अर्पित कर देना है। साथ ही दोस्तों, जो आपने हरी मूंग ली है, आपको देखिए काउंट करके 41 दाने लेने हैं। उनको अपने सीधे हाथ में यानी अपनी हथेली पर रखकर अपनी मनोकामना सच्चे मन से भगवान शंकर के सामने कहते हुए अपनी इच्छा बोलकर शिवलिंग पर चढ़ा देना है। साथ ही दोस्तों, वो बेलपत्र भी आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है और आपको अपनी जो मनोकामना है, जो जिस भी इच्छा के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं, आपको नंदी जी के बाएं कान में अवश्य बोलना है। सबसे पहले ओम नंदेश्वराय नमः, ओम नंदेश्वराय नमः, ओम नंदेश्वराय नमः, तीन बार आपको ओम नंदेश्वराय नमः कह के अपनी मनोकामना नंदी जी के बाएं कान में अवश्य बोलनी है। देखना आपकी जो भी मनोकामना होगी बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, इस उपाय को आप सुबह से शाम तक कभी भी कर सकते हैं, आप जरूर करें। सोमवार नवमी के दिन बहुत ही शुभ संयोग है, आपकी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। आपके जितने भी ग्रह दोष है, कुंडली के दोष हैं, वो भी अवश्य ही दूर होंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को।